English से रिलेटेड सभी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें फॉर मोर इन्फॉर्मेशन।
हेलो दोस्तों, आज का जो वीडियो है उसमें हम बात करेंगे लॉ से रिलेटेड दस नए वर्ड। ये दूसरा पार्ट है लॉ का। इससे पहले मैंने पहले वीडियो में मैंने दस वर्ड और बताए थे। ये दस Vocabulary और, और है आपको, हो सकता है ये आपको कभी फ्यूचर में काम दे, हो सकता है इसमें कुछ आपको पता भी हो। जैसे बैनिशमेंट, बैन तो आपको पता ही है, बैन से बना है बैनिशमेंट, यानी किसी को देश से निकाल देते हैं तो उसको हम बोलते हैं बैनिशमेंट। ठीक, ये किसी राज्य से निकाल देना, किसी उससे निकाल देना, उसको भी हम कह सकते हैं बैनिशमेंट। बार, नॉर्मली बार तो आपको पता है क्या होता है, लेकिन जब हम लॉ की बात करें तो बार, बार मतलब होता है जब वकील का समुदाय होता है। जैसे आपने मूवीज़ देखी होंगी वकीलों वाली, कोई भी मूवी, उसमें बार एसोसिएशन की बात होती है। ठीक है, तो उसमें बार एसोसिएशन मतलब यही होता है कि वकीलों के समुदाय का एसोसिएशन। फिर बिक्वेस्ट, इसको बोलते हैं बिक्वेस्ट यानी वसीयतनामा। वसीयतनामा के एक और नाम से जाना जाता है English में। आप चाहो तो कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर बता सकते हो, बिक्वेस्ट को और क्या कहते हैं। ठीक है, वसीयतनामा। फिर B O N D bonds, bond मतलब होता है प्रतिज्ञा पत्र। ये नॉर्मली जब दो एसोसिएशन, दो संस्थाएं, दो कंपनी या कभी-कभी दो राज्य या दो देश आपस में जब कोई संबंध बनाते हैं उसको तो हम बॉन्ड कहते हैं। देश के लिए अलग वर्ड यूज होता है, कभी मैं आपको बताऊंगा अलग से उसको। ठीक है, बॉन्ड बोल सकते हैं नॉर्मली, लेकिन उसके लिए एक अलग वर्ड भी आता है देश की जब बात होती है तब। देश जो, जब दो देश मीटिंग करके अपना कोई एक बॉन्ड बनाते हैं। ब्राइबरी तो पता ही आपको, घूस, घुसखोरी, घुसखोरी को क्या कहते हैं, ब्राइबरी। फिर कार्नेज, कार्नेज मतलब होता है हत्याकांड। और ये हत्याकांड खासकर जब कोई प्लान करके किसी की हत्या, मतलब हत्या का मतलब ही होता है प्लान करना, तो हत्याकांड करना, प्लान करना या एक ग्रुप में प्लान करके किसी की हत्या करना, उसे हम कार्नेज कहते हैं। फिर आगे है, इसलिए क्या है कॉग्नि, कॉग्निजेंस। कॉग्निजेंस मतलब होता है संज्ञान, यानी आपको पता होता है। जैसे ये बात मेरे कॉग्निजेंस में थी, यानी ये बात मेरे संज्ञान में थी, ये मुझे पता था। तो ये नॉर्मली वकील या जज लोग यूज़ करते हैं लॉ के केस में कि सर इस विक्टिम को या इस अपराधी को ये पता था कि ये यहाँ जाने वाला है, वो फिर उसने उस रात उसको मार दिया। तो ये इस ऐसे वर्ड्स का यूज़ करते हैं। कंडेम, कंडेम मतलब होता है किसी को दोष, दोषारोपण लगा देना, किसी को दोष लगा देना। तो ये वकील भी लगा सकता है, कोई आम व्यक्ति भी लगा सकता है, जज भी लगा सकता है, कोई भी लगा सकता है। कंडेम बोलते हैं यानी दोषारोपण करना या दोष, दोषारोपण, सिंपल। फिर दो वर्ड और है, कन्विक्ट, आपको दिख रहा है कन्विक्ट मतलब दोषी होता है, यानी दोषी करना। ये मतलब ये जो कन्विक्ट है ये नाउन भी हो सकता है, वर्ब भी हो सकता है। इसका मतलब होता है दोषी या दोषी करना। एक और वर्ड है कल्प्रिट, तो कल्प्रिट जो है उसका मतलब होता है दोषी। ठीक है, देखिए ध्यान दीजिएगा, कन्विक्ट और कल्प्रिट दोनों मतलब दोषी होता है, लेकिन ज़्यादा नेगेटिव होता है कल्प्रिट। ज़्यादा नेगेटिव क्या होता है, कल्प्रिट होता है। ठीक है, अगर आप ज़्यादा कंफर्म किसी को अपराधी साबित करने में तो आप उसको बोल सकते हो कि वो क्या है, कन्विक्ट है, सॉरी कन कल्प्रिट है, ठीक है, कल्प्रिट। क्लियर हो गया, कल्प्रिट। होप आपको समझ में आ गया होगा। कहीं पर कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर इसको शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपने ये वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video.